अप्रैल 2024, तो आपको iPhone 15 का प्राइस ड्रॉप देखने को मिलेगा। तो क्या हाल है मेरे भाइयों के, सब बढ़िया है ना? थोड़ा सा फीवर है और थ्रोट इन्फेक्शन है तो आपको मेरी वॉइस उतनी क्लियर शायद ना लगे आज, बट थोड़ा सा एडजस्ट कर लो। गाइस, रिसेंटली मैंने एक नया स्मार्टफोन परचेस करा एंड इस फ़ोन को परचेस करने का मेन रीज़न है कि मेरे को इस फ़ोन का camera test करना था। वेल, मैं बात कर रहा हूँ iPhone 15 की। एंड एक सेकेंड, वीडियो पूरे एंड तक देखना because मुझे आपसे बहुत सारी बातें शेयर करनी है इस वीडियो में। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने iPhone 13 एंड iPhone 14 जो फ्लिपकार्ट और अमेजोन की रिसेंटली सेल आई थी उसमें परचेस करा है। जिसने कर लिया ठीक है, अभी भी सेल चल रही है एंड प्राइस थोड़ा सा इंक्रीज हो चुका है iPhone 13 का भी 14 का भी। क्या मैं आपको अभी भी वो दोनों फ़ोन्स रिकमेंड करूँगा, वो इस वीडियो में आपको पता चलेगा। दूसरी चीज़, जैसे कि काफ़ी सारे भाइयों को पता है कि मैं सैमसंग S23 बहुत टाइम से यूज़ कर रहा था, तो सैमसंग S23 के बाद क्या डिफरेंस मैंने फील करा iPhone 15 में। सॉफ्टवेयर की बात नहीं करूँगा, दोनों बहुत अलग सॉफ्टवेयर है, बट क्या मेन डिफरेंस मैंने एक्सपीरियंस करा वो आपको बताऊंगा। एक चीज़ और बता देता हूँ, बहुत जल्द मेरे को जैसे फीवर ठीक हो जाएगा मैं एक कैमरा कंपैरिजन वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें iPhone 15 को सैमसंग S23 and OnePlus 11 के साथ कैमरा कंपेयर करूंगा पूरा डिटेल में। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। iPhone 15 एक ऐसा फ़ोन है जिसका अगर मैं करंट प्राइस देखूँ तो कैशबैक के बाद 5000 का कैशबैक है HDFC card पे, ये 75,000 रुपीज़ का मिल जाता है सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage के साथ। इस फ़ोन के डिज़ाइन में काफ़ी सारे चेंजेस इस बार किए गए हैं। मुझे पर्सनली iPhone 13 एंड iPhone 14 का जो डिज़ाइन था वो ठीक लगता था। साइड में एल्यूमिनियम का फ्रेम था, बट वो जो बैक साइड पे ग्लास था ना उस पर फिंगरप्रिंट्स बहुत आते थे, तो वो उतनी ज़्यादा प्रीमियम फील नहीं देता था। वेयर एज एल्यूमिनियम का फ्रेम iPhone 15 में भी दिया गया है। बैक में आपको इस बार मैट फिनिश में ग्लास दिया गया है। इस पर मैंने कितनी भी कोशिश करी, ये मेरे पास ब्लू कलर में है, इस पर फिंगरप्रिंट्स नहीं आते एंड ये एक बहुत ही एलिगेंट लुक देता है ओवरऑल। इनफैक्ट ओवरऑल जो इन हैंड फील है वो भी बेटर लग रही है मुझे। बैक साइड पे जो ग्लास है ना ये थोड़ा सा कर्व किया गया है तो हाथ में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील होता है। वेट डिस्ट्रीब्यूशन फ़ोन का बहुत अच्छा है, बहुत लाइट वेट है ये फ़ोन एंड पता नहीं क्यों बट बिना कवर के इस फ़ोन को यूज़ करने में ये एक्चुअली में एक फ्लैगशिप फ़ोन जैसी फील दे रहा है। I know मैंने पहले एक वीडियो में बताया था कि iPhone 15 75,000 रुपीज़ में परचेस करने की जगह it's better कि आप इंटरनेशनल iPhone 14 Pro purchase कर लो या सेकेंड हैंड iPhone 14 Pro purchase कर लो। तो मैंने इस वीडियो में ना कुछ कैमरा सैंपल्स कैप्चर करे हैं iPhone 14 Pro के साथ iPhone 15 के, एंड वो आपको दिखाने से पहले सिर्फ दो से तीन चीज़ें हैं जिसको मैं एक बार हाईलाइट करना चाहता हूँ। iPhone 15 में इस बार सेम iPhone 14 Pro की तरह जो पीक ब्राइटनेस है वो 2000 निट्स की कर दी है एंड ये डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है। मेरे सैमसंग S23 और वन प्लस इलेवन से भी ज़्यादा ब्राइट है। एक चीज़ जो मुझे मिसिंग लगी वो है इसका, जैसे कि पता है कि 60 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आती है। ए सिक्सटीन बायोनिक चिप बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है, हम सबको पता है, बट उसके बाद भी 60 हर्ट्ज़ होने की वजह से ये फ़ोन यूज़ करते टाइम थोड़ा सा स्लो फील होता है। बट ये सिर्फ उन लोगों को फील होगा जो ऑलरेडी एक ऐसा फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि मैं S twenty three, one plus eleven जिसमें हाई रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले मिलती है। अदर देन that अगर आप ऑलरेडी iPhone 13, 14 यूज़ कर रहे हो, 12 प्रो यूज़ कर रहे हो, तो आपको बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होगा कि ये थोड़ा सा भी स्लो फील होता है। बस वही वाली बात है कि रिफ्रेश रेट का एक फ़र्क है। बट अदर देन that जो ओवरऑल डिस्प्ले का कलर कॉन्ट्रास्ट है, इस फ़ोन में मूवीज़ देखने का एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मिला मुझे। बहुत ही अच्छे डीप ब्लैक्स होने के साथ साथ जो ओवरऑल कलर कॉन्ट्रास्ट है वो बहुत आई प्लीजिंग है। मूवीज़ देखने में बहुत मज़ा आ रहा था एंड आईफोन 15 के जो ओवरऑल स्टीरियो स्पीकर है वो कहीं ना कहीं मेरे को बेटर लगे सैमसंग S23 से।
Take a photo of this. It's our first chase.
ये ज़्यादा लाउड भी है, ओवरऑल जो म्यूज़िक आउटपुट है वो ज़्यादा रिच लगा as compare to Samsung S23। That doesn't mean कि सैमसंग S23 के स्टीरियो स्पीकर अच्छे नहीं है, it's just iPhone 15 के मुझे बेटर लगे स्पीकर्स। अब अगर आपका यूजेज नॉर्मल है या आपको फ़ोन चाहिए बहुत ज़्यादा गेमिंग करने के लिए, बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर और बहुत ही केपेबल जीपीयू के साथ ये आता है। परफॉर्मेंस में तो कहीं से कहीं तक ये आपको फ़ोन डिसअपॉइंट नहीं करने वाला, बहुत फास्ट फील होता है, चाहे बैकग्राउंड में 15 से 20 ऐप्स हो। रैम मैनेजमेंट भी बहुत अच्छा है। आईफोन्स में सिक्स जी बी रैम का मतलब है, एंड्रॉयड में चाहे बारह जी बी रैम हो, सोलह जी बी रैम हो, ऑप्टिमाइजेशन इतनी अच्छी होती है कि ऐप्स बार बार रीलोड नहीं होंगी, मेमोरी में रहती हैं। सेकेंड चीज़, अगर मैं गेमिंग की बात करूँ तो सेम iPhone 14 Pro या फिर iPhone 14 Pro Max की तरह ही गेमिंग परफॉर्मेंस मैंने एक्सपीरियंस करी एंड इतने स्मूथ फ्रेम रेट, इतने कंसिस्टेंट फ्रेम रेट्स देखने को मिले कि अगर मैं इसको कंपेयर भी करूँ सैमसंग S23 या वन प्लस इलेवन की गेमिंग परफॉर्मेंस से, ये कहीं ना कहीं मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा बेटर और ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस मिला गेमिंग करते टाइम आईफोन 15 में। तो गेमिंग करने के लिए बहुत अच्छा है। एंड अगर आप सोच रहे हो कि फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट होता है, ये फ़ोन हीट गेमिंग करते टाइम नहीं होता। वन एंड हाफ आवर्स तक कंटिन्यूस गेमिंग के बाद भी जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री से ज़्यादा नहीं गया था मेरी टेस्टिंग में। एंड ये फ़ोन हीट कहाँ पे होता है, जब आप इससे फोर के वीडियोस रिकॉर्ड करोगे आउटडोर में ब्राइट सनलाइट के नीचे, तब ये फ़ोन थोड़ा सा हीट डेफिनेटली होता है। या बहुत ज़्यादा आप गूगल मैप्स यूज़ करते हो तो तब आपको ये थोड़ा सा फ़ोन डेफिनेटली फील होगा कि हीट हो रहा है, बट बहुत जल्दी ये कूल डाउन भी हो जाता है। बैटरी बैकअप इस फ़ोन का मैं कहूँगा डिसेंट है, मैंने बेटर एक्सपेक्ट किया था कंसिडरिंग कि इसमें 60 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले मिलती है। डायनामिक आइलैंड इसमें दी गई है एंड उसके कुछ एनिमेशंस वगैरह है, बट मुझे नहीं लगता कि वो इतनी ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करते होंगे। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि एप्पल कुछ ना कुछ अपडेट्स देके बैटरी बैकअप को इंप्रूव कर देगा, because iPhone 13 and iPhone 14 में कम कैपेसिटी की बैटरी होने के बाद भी 70 एम एच के अराउंड कम है, उनमें 3280 एम एच की बैटरी है, वेयर एज आईफोन 15 में 3350 एम एच की बैटरी दी गई है।
Five and half hours six hours का स्क्रीन ऑन टाइम मेरे को इस फ़ोन से मिला है मेरे यूजेज के according. And battery backup just ठीक है, मतलब सुबह एक बार चार्ज कर लिया, उसके बाद इवनिंग में आपको चार्ज करना ही पड़ेगा। लेकिन iPhone 13 और iPhone 14 का बैटरी बैकअप ऐसा था कि एक बार सुबह चार्ज कर लिया तो रात को सेम यूजेज के साथ भी 10-15% बैटरी बच जाती थी। तो ये एक डिफरेंस है, बट ये होपफुली अपडेट के बाद ठीक हो जाएगा। अब आईफोन 15 में भी same iPhone 15 Pro and 15 Pro Max की तरह USB type C port दे दिया है, बट डेटा ट्रांसफर स्पीड आपको अभी भी प्रो सीरीज में बेटर देखने को मिलेगी, क्योंकि iPhone 15 USB 2.0 को सपोर्ट करता है एंड जो प्रो सीरीज है वो USB 3.0 को सपोर्ट करती है। नॉनदलेस आईफोन में USB type C अब केबल कैरी नहीं करनी पड़ेगी, सबके पास टाइप सी केबल होती है, तो ये एक एडवांटेज है। कैमरास पे आते हैं, 48 मेगापिक्सल का इसमें प्राइमरी सेंसर दिया है इस बार, जो एक अपग्रेड है iPhone 13 एंड iPhone 14 से, बट ये सेंसर सेम नहीं है जो iPhone 15 Pro सीरीज में देखने को मिलता है। बट हमें उससे क्या, इमेज क्वालिटी पे आते हैं। अब मैंने ये side by side pictures capture करी है आईफोन 15 की, iPhone 14 Pro या iPhone 14 Pro Max भी आप कह सकते हो। आपको याद होगा iPhone 14 Pro के camera test में मैंने बताया था कि मैक्रो शॉट्स कैप्चर करते टाइम बैकग्राउंड में बोके इफेक्ट देखने को नहीं मिलता अनटिल अनलेस आप स्पेशली मैक्रो मोड अनेबल करके पिक्चर्स कैप्चर करो। ये इशू आईफोन 15 में नहीं है, जस्ट सब्जेक्ट के पास जाओ, अच्छा मैक्रो शॉट कैप्चर हो जाता है, बैकग्राउंड ब्लर भी देखने को मिल जाता है एंड मेन सब्जेक्ट पे दोनों में डिटेल्स बहुत अच्छी आई है एंड कलर्स भी वेल मेंटेन्ड है। काफ़ी रिच कलर कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है। कलर कॉन्ट्रास्ट का डिफरेंस एक जगह पे नोटिस करा, जैसे कि इन सैम्पल शॉट्स में नो डाउट डायनामिक रेंज काफ़ी सिमिलर देखने को मिली है iPhone 15 एंड iPhone 14 Pro के शॉट्स में, बट iPhone 14 Pro में थोड़ी सी कूल टोन है, आईफोन 15 में थोड़ी सी वार्म टोन है, थोड़ा सा येलो टिंट है। मुझे पर्सनली कूल टोन वाले सैम्पल शॉट्स बेटर लगे हैं iPhone 14 Pro के। लो लाइट में मूव करते ही एक डिफरेंस है बस, उसके अलावा रिजल्ट्स काफ़ी सिमिलर है। पिक्चर्स बहुत शार्प आती है, बहुत डिटेल्ड आती है। पिक्सल बिनिंग की वजह से ये 24 मेगापिक्सल पे सैम्पल शॉट्स कैप्चर करता है एंड दोनों इमेजेस में कलर कॉन्ट्रास्ट वेल मेंटेन्ड है। सिर्फ एक डिफरेंस है कि जो डार्क एरियाज है वो स्लाइटली बेटर एक्सपोज्ड है iPhone 14 Pro में। अदर देन that दोनों पिक्चर्स बहुत अच्छी देखने को मिली है। आईफोन्स में एक थोड़ा सा इशू रहता है कि ये लाइट्स को उतने अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पाते, एक फ्लेयर इफेक्ट देखने को मिलता है जब हम लो लाइट में इमेजेस कैप्चर करते हैं। अगर मैं इसको कंपेयर करूँ सैमसंग S23 या S23 Ultra से, तो वहाँ पे वो लाइट्स को बेटर कंट्रोल कर लेते हैं। बट जो ओवरऑल डिटेल्स है वो डेफिनेटली iPhone 13 एंड iPhone 14 से बेटर देखने को मिलती है आईफोन 15 में एंड iPhone 14 Pro सीरीज में। वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए आईफोन्स हमेशा से ही बहुत अच्छे माने जाते हैं एंड नो डाउट जो ओवरऑल वीडियो क्वालिटी है उसमें इनफ डिटेल्स है, डायनामिक रेंज अच्छी देखने को मिलती है, वीडियो स्टेबलाइजेशन तो बहुत कमाल की होती है आईफोन्स में, तो आप मतलब वीडियोस अगर रिकॉर्ड करते हो तो ये डेफिनेटली एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। बस जैसे कि मैंने बताया इसमें 4K 30, 4K 60 FPS पे भी रिकॉर्ड करने का ऑप्शन दिया गया है। थोड़ा सा हीट हो जाता है जब हम सनलाइट में वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं, ये मैंने नोटिस करा, but other than that video quality बहुत अच्छी है। अब सुनो मेरी बात ज़रा ध्यान से, iPhone 13, iPhone 14, आपने मुझे नहीं पता किस प्राइस से परचेस करा होगा, बट मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कुछ लोगों को ही iPhone 14 50,000 पे मिला होगा, ज़्यादातर लोगों ने iPhone 14 55,000 में परचेस करा है। और अगर आप अभी भी iPhone 14 परचेस करने का प्लान कर रहे हो जो अराउंड 58,000 रुपीज़ का मिल रहा है करेंटली, तो मैं आपको बोलूँगा अगर आपको फ़ोन की नीड है कि अभी ही फ़ोन परचेस करना है, पुराना फ़ोन ख़राब हो गया, सिर्फ उस केस में आप iPhone 14 को कंसिडर करना। अदरवाइज़ अगर आप अप्रैल तक वेट करते हो, अप्रैल 2024, तो आपको iPhone 15 का प्राइस ड्रॉप देखने को मिलेगा एंड ये फ़ोन ईजिली 63 या फिर 64,000 रुपीज़ का मिल जाएगा। तो बेटर होगा कि 6,000 रुपीज़, 5,000 रुपीज़ बजट स्ट्रेच किया जाए और iPhone 15 एक मच बेटर ऑप्शन रहेगा ओवरऑल। मैं उम्मीद करता हूँ कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कैमरा कंपैरिजन वीडियो देखने के लिए वेट करो, बेल आइकन को प्रेस कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। Till then you guys have a great day.